सब्सक्राइब कीजिए तुषार गुरुजी चैनल को और इस बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट कार वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए। हेलो दोस्तों, मैं हूं तुषार और लेकर आया हूं आपके लिए एक नया वीडियो। जी हां दोस्तों, आज हम लोग देखने वाले हैं हमारी latest Mahindra Bolero power plus S L E variant गाड़ी का मॉडिफिकेशन। तो देखते रहिए मेरे साथ ये वीडियो। स्वागत है आपका तुषार गुरुजी चैनल पे। तो दोस्तों, सबसे पहले आप ये देखिएगा वाइट कलर की गाड़ी और उसमें ये रेड कलर का सारा विनाइल वर्क इसमें किया गया है। ग्राफिक्स भी इसके अंदर काफ़ी खूबसूरत लगाए गए हैं जो कि इस गाड़ी का लुक बहुत बढ़िया बना देते हैं। तो वीडियो को आप आखिर तक देखिएगा, इसका सारा मॉडिफिकेशन और इसके अंदर जो accessories अभी हम लोग इंस्टॉल कर रहे हैं वो भी मैं आपको वन बाय वन बताने वाला हूँ। तो फर्स्ट ऑफ ऑल इसका एक ओवरव्यू ले लेते हैं हम लोग। तो देखिए वाइट कलर की गाड़ी है, इसके अंदर आपको rain visor, roof rail, graphics और विनाइल वर्क आपको देखने को मिलेगा। साथ में आपको इसमें क्रोम किट भी देखने को मिल जाएगी। तो यहाँ पर आप देखिए, पहले क्रोम किट की हम लोग बात करेंगे तो ये जो नया वाला क्रोम किट है वो वाला यहाँ पर इंस्टॉल किया गया है। टेल लाइट में आप देख पाएंगे यहाँ क्रोम आ, लगाया गया है। आप स्टेपनी कवर में भी ये बोलेरो वाला क्रोम जो कि एज it is आपको मिलता है मार्केट में, वही लगाया गया है। इसके अंदर डोर हैंडल्स में भी क्रोम लगाया गया है, यहाँ पर आप देख पाएंगे डोर हैंडल क्रोम यहाँ पर लगा है। दोस्तों इसके अलावा यहाँ पर आपको एक नई चीज़ देखने को मिलेंगी, वो ये है इस गाड़ी की साइड मिरर का क्रोम जो कि हाफ क्रोम कहलाता है और ये भी आपको क्रोम किट के अंदर मिल जाता है। तो बढ़िया चीज़ है, अभी आप अपनी गाड़ी के लिए प्रेफर कर सकते हैं। इसके अलावा भाई इस गाड़ी के अंदर सारा विनाइल वर्क किया गया है जो कि आपको रेड कलर में देखने को मिल जाता है। तो गाड़ी का लुक आपको थोड़ा चेंज करवाना है तो बिल, बिल्कुल इस तरीके का मॉडिफिकेशन आप करवा सकते हैं। जो हमारी बी सिक्स गाड़ी आ रही है उसमें ये, ये जो रेड पोर्शन है जितना आपको देखने को मिल रहा है वहाँ पर ब्लैक कलर का आपको दिया जाता है, तो वहाँ पर आप सारा विनाइल वर्क करवा सकते हैं। तो अभी यहाँ देख पाएंगे सारे क्रोम्स इसके अंदर ऑलरेडी इंस्टॉल किए गए हैं। और इस गाड़ी के अंदर भाई अभी हम लोग सेंट्रल लॉकिंग लगाने वाले हैं और रूट कंपनी का लगाने वाले हैं भाई हॉर्न। तो वो सारी चीज़ भी आपको इस वीडियो के अंदर मिलने वाली है। अभी यहाँ पर आप देखिए कि जो हमारा गाड़ी का जो क्रोम है वो यहाँ पर फुल्ली इंस्टॉल्ड है। और अब मैं आपको बताता हूँ भाई गाड़ी का व्यू। तो यहाँ पर आप देखिएगा इस गाड़ी के अंदर जितना भी रेड पार्ट आपको देखने को मिल रहा है ये सारा का सारा विनाइल वर्क कहलाता है और इस गाड़ी के अंदर ये काम किया गया है। आप देख पाएंगे रूफ रेल, स्पॉइलर, सामने का बोन बोनट, बम्पर, इस सारी चीज़ों में भाई ये विनाइल वर्क किया गया है, जो कि इस गाड़ी की खूबसूरती को और ज़्यादा बढ़िया बना देता है। तो अभी यहाँ पर आप देख पाएंगे ये हमारा फ्रंट साइड का जो लुक है बम्पर का, तो उसमें जो बम्पर ग्रिल है उसमें भी विनाइल वर्क किया गया है। सामने में आप देख पाएंगे ओरिजिनल महिंद्रा का आपको ये मिल जाता है बम्पर गार्ड, जिसका डिज़ाइन काफ़ी डिसेंट है और ये काफ़ी मजबूत भी बम्पर गार्ड है। भाई एक बात आपको बताना चाहूँगा, बम्पर गार्ड लगाना इलीगल है। यदि आप लगवाते हैं बम्पर गार्ड तो आपका पुलिस चालान बना सकती है, तो बिल्कुल ये आप अपने रिस्क पे लगवाइएगा। अभी यहाँ पर जो ये बम्पर गार्ड लगा है प्रॉपर स्टील का है, हैवी वाला है और ये भाई आफ्टर मार्केट आपको मिल जाता है। इसमें आप देखिएगा इसकी जो मजबूती है बहुत बढ़िया है। नीचे क्लिप की मदद से उसको ज्वाइन किया गया है, स्क्रू से इसे टाइट किया गया है। महिंद्रा की बैजिंग आपको इस पोल के ऊपर में मिल जाती है और यहाँ आप देख पाएंगे इसका लुक बहुत बेहतर है। गाड़ी का जो फ्रंट पार्ट है उसमें आपको नीचे का जो बम्पर है उसमें विनाइल वर्क रेड कलर का देखने को मिलेगा। साथ ही मिंडा कंपनी के इसके अंदर लगाए गए हैं भाई फॉग लैम्प, जो कि येलो कलर का लाउट लाइट आउटपुट में आपको देते हैं। अभी हम लोग बात करेंगे इसके बोनट की, तो यहाँ पर देखिएगा ये टी शेप का यहाँ पर जो डिज़ाइन हमारी बोलेरो पावर प्लस, प्लस में थी उसके ऊपर में काफ़ी बढ़िया विनाइल वर्क यहाँ पर किया गया है, जो कि बहुत बढ़िया लुक देता है फ्रंट साइड से। तो बिल्कुल आप भी इस तरीके का मॉडिफिकेशन करवा सकते हैं। यहाँ से जो लुक है फ्रंट साइड का बहुत अट्रैक्टिव लगता है बोलेरो गाड़ी में। इसके बाद में टायर्स के ऊपर में जो आईब्रोज है उसमें भी यहाँ पर आप देख पाएंगे रेड कलर का विनाइल वर्क किया गया है। लुक वाइज काफ़ी बढ़िया है और ये नीचे तक जाता है, तो ओवरऑल फ्रंट साइड से इसका लुक कुछ डिफरेंट लगता है। क्रोम किट इसके अंदर सारी लगी ही है, विनाइल वर्क इसके अंदर किया गया है। इसके अलावा यहाँ पर आप देखेंगे टायर्स, तो टायर्स के कवर्स भी आपको व्हील कैप यहाँ पर मिल जाते हैं। सीएट के टायर्स डले हुए हैं इसके अंदर और सिल्वर कलर का आपको इसमें व्हील कैप भी मिल जाता है, जो कि अट्रैक्टिव लुक देता है। आप चाहे तो भाई व्हील कैप के अंदर भी विनाइल वर्क करवा सकते हैं यदि आपको थोड़ा डिफरेंट लुक चाहिए, या फिर कलरफुल व्हील कैप भी महिंद्रा बोलेरो के लिए आते हैं मार्केट में, आप वो भी लगवा सकते हैं। इसके अलावा डोर्स पे देखिए तो यहाँ पर आपको डोर्स पे और साइड मिरर्स पे भी आपको विनाइल वर्क रेड कलर का देखने को मिलेगा। इसके अलावा ग्राफिक्स भी आप देखिएगा, डिफरेंट ग्राफिक्स है ये थ्री वाला जो कि यहाँ पर लगाया गया है। पूरा का पूरा जो इंटीरियर है मैचिंग करता हुआ आपको यहाँ पर मिल जाता है। तो ओवरऑल एक्सटीरियर की हम लोग बात करें तो एक्सटीरियर का लुक इस गाड़ी का बहुत बढ़िया है। यहाँ पर आप देख पाएंगे बोलेरो पावर प्लस हमारी गाड़ी है, एस एल ई ये वेरिएंट है। अब हम गाड़ी के रियर साइड की हम बात करेंगे तो देखिए रियर साइड के आईब्रोज टायर के ऊपर में जो रेड पोर्शन है वो भी पूरा इसमें विनाइल किया गया है। रियर साइड का जो बम्पर है वो भी आपको विनाइल वर्क में देखने को मिलेगा। रेन वाइजर ब्लैक कलर के इसमें लगाए गए हैं। और इसके अलावा मैं बात करूं तो इसका जो रूफ रेल है बहुत बढ़िया है भाई। यहाँ आप देख पाएंगे सिल्वर और यहाँ पर भी देखिए महिंद्रा लिखा हुआ मिल रहा है आपको। जो हमारे roof rails आते हैं उसमें बोलेरो लिखा आता है, लेकिन इसमें महिंद्रा लिखा हुआ आपको मिलता है। और ये सारा विनाइल वर्क किया गया है। स्पॉइलर आप देख पाएंगे, उस स्पॉइलर में भी विनाइल वर्क किया गया है। कंपनी फिटेड इसमें फिटिंग की गई है। यहाँ पर आप देख पाएंगे क्लिप लगी हुई है, वायर्स आपको बाहर देखने को नहीं मिलेंगे। ऊपर में आप देखेंगे जो रूफ रेल है उसका पोर्शन भी देखिए सिल्वर और रेड कॉम्बिनेशन का यहाँ पर आ, सारा एक्सटीरियर लुक दिया गया है। स्टेपनी भी आप देख पाएंगे, स्टेपनी में भी आपको रेड कलर का विनाइल वर्क देखने को मिलेगा। तो रियर साइड से आप खुद लुक देख लीजिए भाई, बहुत बढ़िया हमारी गाड़ी यहाँ पर दिख रही है। चलिए आप रियर साइड के स्पॉइलर की सॉरी बम्पर गार्ड की हम लोग बात करेंगे। तो यहाँ पर देखिए ओरिजिनल महिंद्रा का जो पहले बम्पर गार्ड आता था वो है, और इसकी फिटिंग आप देखिए भाई बहुत बढ़िया तरीके से इसमें फिटिंग की गई है। क्लिप का काफ़ी अच्छी तरीके से क्लिप इस्तेमाल किया गया और स्क्रू से इसे टाइट किया गया। यहाँ देखिए ये लैग रखने के लिए यहाँ पर स्टैंड भी है और प्रॉपर महिंद्रा का ये आपको मिल जाता है रियर साइड का बम्पर गार्ड। तो यहाँ पर देखिए इसकी जो फाइव पार्ट्स में इसको होल्ड किया गया है और ये अच्छी तरीके से ये इंस्टॉल भी किया गया। तो यहाँ पर आप देख पाएंगे लुक की बात, तो ये यू शेप का आपको मिल जाता है रियर साइड का बम्पर गार्ड। तो इस तरीके का बम्पर गार्ड मार्केट में मिलता है, बिल्कुल आप इस लगवा सकते हैं अपनी गाड़ी के अंदर। तो रियर साइड का आप लगवा सकते हैं, इसमें चालान नहीं बनता है, लेकिन फ्रंट साइड का आप बिल्कुल अपने रिस्क पे लगवाइए, उसमें आपकी गाड़ी का चालान बन सकता है। बात करें तो फ्रंट में आप चाहे तो एबीएस वाले जो बम्पर गार्ड्स आते हैं वो लगवा सकते हैं, अभी लेटेस्ट है। वो कैसे दिखते हैं और कैसे इंस्टॉलेशन होता है उसका वीडियो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, बिल्कुल आप डिस्क्रिप्शन में जाके चेक कर सकते हैं। अभी इस गाड़ी के अंदर सेंटर लॉकिंग नहीं था, तो अभी सेंटर लॉकिंग हम लोग इसके अंदर लगा रहे हैं। आरडी कंपनी का सेंटर लॉक लगा रहे हैं। और यहाँ पर देखिए गेट के अंदर आपको ये गन देखने को मिल जाती है जिसे मोटर कहा जाता है। वायरिंग सारी इसके अंडरग्राउंड की गई है, कपलर टू कपलर कनेक्शन किया गया है, जिससे आपकी गाड़ी की वो जो वारंटी है वो लैप्स नहीं होती। तो यहाँ देखिए ये इस तरीके से आपको आरडी कंपनी का बॉक्स मिल जाता है। तीन साल की इसके अंदर वारंटी रहती है। और ये भाई पांच मोटर्स आपको इस किट के अंदर मिल जाती है, जो कि सभी डोर्स के पास में लगती हैं। ये कहलाती है स्कॉच क्लिप, जिससे दो वायर्स को जोड़ने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है, जिससे आपके जो वायर्स है वो कट नहीं होते। तो अभी यहाँ पर आप देख पाएंगे ये हमारी ब्लैक कलर की मोटर है। ये मोटर हर गेट के पास में लग जाती है और रॉड से इसका कनेक्शन हो जाता है आपका मैनुअल लॉक से, जिससे जब भी आप रिमोट से की प्रेस करते तो लॉक और अनलॉक हो जाते हैं हमारे गाड़ी के डोर्स। आरडी कंपनी है, बढ़िया कंपनी है और ये काफ़ी बढ़िया प्रोडक्ट्स बनाती है कार accessories के लिए, तो ये चीज़ आप प्रेफर कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख पाएंगे भाई हम लोगों ने फ्रंट साइड के, मिडिल साइड के और बैक साइड के जो डोर्स है उसको ओपन करके यहाँ पर काम कर लिया है। रिमोट से देखिए तो ये देखिए आपको मोटर ऑन ऑफ होते हुए मिलेगी, अप डाउन इस तरीके से लॉक होता है। तो रिमोट भी आरडी कंपनी का डिसेंट है। आरडी कंपनी का फ्लिप की वाला भी एक सेंट्रल लॉकिंग आता है जिसमें आपको एक फ्लिप की मिल, रिमोट मिल जाता है, तो आप उस तरीके का मॉडिफिकेशन चाहते हैं तो बिल्कुल वो सेंट्रल लॉकिंग भी आप लगवा सकते हैं। यहाँ पर आप देख पाएंगे रिमोट काफ़ी डिसेंट है और यहाँ लॉक और अनलॉक हमारी मोटर कर रही है, तो वो इस तरीके से सेंट्रल लॉकिंग का इंस्टॉलेशन होता है। चलिए अब रॉड का, गन में जो रॉड है उसको कैसे इंस्टॉल किया जाता है, तो ये हमारे बैक साइड का डोर है। इसमें देखिएगा जो हमारा मैनुअल रॉड थी उसके साथ में ये क्लिप की मदद से हमारी मोटर की रॉड कनेक्ट कर देते हैं और जिससे मोटर अप डाउन होती है और लॉक और अनलॉक हो जाता है हमारा गेट। तो सिंपल प्रोसेस है, यदि आपके पास में सेंट्रल लॉकिंग नहीं है तो बिल्कुल आप लगवा सकते हैं। इसके साथ साथ आरडी कंपनी आपको एक सायरन भी देती है, तो सायरन भी आपके बोनट के अंदर लग जाता है और इससे कहा जाता है डोर स्विच। ये डोर स्विच भी आपको आरडी कंपनी के किट में मिल जाती है। अब इसका इस्तेमाल मैं आपको बताऊं, ये फ्रंट साइड की जो दोनों डोर्स है वहाँ पर ये डोर स्विच लग जाते हैं और जब भी कोई इंसान आपकी गाड़ी को खोलने की कोशिश करेगा तो ये अलार्म को एक्टिवेट कर देता है। तो आप वीडियो को आखिर तक देखिएगा, किस तरीके से अलार्म एक्टिवेट होता है वो भी मैं आपको बताने वाला हूँ और सायरन का साउंड भी आपको सुनाने वाला हूँ। अभी यहाँ देख पाएंगे इस गाड़ी के अंदर लाउडेस्ट, एकदम लाउडेस्ट आपको मिल जाता है रूट्स कंपनी के हॉर्न, जो कि यहाँ पर अभी हम लोग लगाने वाले हैं। आखिरी तक देखिएगा, इसके साउंड का आउटपुट भी मैं आपको अभी बताने वाला हूँ। बढ़िया है, हैवी ये आपको मिलते हैं रूट्स कंपनी के हॉर्न, जो कि बोलेरो गाड़ी के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं। और भाई इस हॉर्न के आगे तो सामने वाला एकदम हट ही जाता है। तो बिल्कुल ये दो हॉर्न यहाँ पर लगाएंगे, साथ में इसके अंदर रिले भी हम लोग इंस्टॉल करेंगे। तो यहाँ पर आप देख पाएंगे ये जो रिले हैं ये बढ़िया पावर आउटपुट में देता है इन दोनों ही हॉर्न को, और जो आउटपुट निकलता है इन दोनों के हॉर्न से वो बहुत बेहतर होता है। तो अभी इसके साथ में ये रिले का इंस्टॉलेशन भी किया जा रहा है, जिससे हमारे जो रूट्स कंपनी के हॉर्न हैं वो बेहतर आउटपुट दें। तो आप भी अपनी गाड़ी के लिए अगर हॉर्न लगवाना चाहते हैं तो रूट्स कंपनी का लगवा सकते हैं, मिंडा कंपनी का भी आता है हॉर्न, वो भी लगवा सकते हैं। दोनों ही हॉर्न बेहतर होते हैं। तो चलिए अब इन दोनों हॉर्न्स की साउंड का आउटपुट आप सुनें।
एक बार और लंबा।
दोस्तों जैसे कि आपने अभी देखा जो हॉर्न है उसका आउटपुट काफ़ी बेहतर है। और अभी यहाँ देख पाएंगे इंटीरियर की बात करें तो क्रीम कलर का इसमें लेदर सीट कवर्स लगाए गए, हाफ डिफिटिंग इसमें की गई है और लुक वाइज बहुत बेहतर है, तो आप भी ऐसा कवर्स लगवा सकते हैं। इसके अलावा हम लोग बात करें तो स्टीयरिंग व्हील कवर्स भी यहाँ पर क्रीम कलर का लगाया गया है, आप चाहे तो स्ट्रेचेबल वाला भी आता है वो लगवा सकते हैं। साथ में हम लोग बात करें तो सिंगल डिन का स्टीरियो सिस्टम आपको यहाँ पर मिल जाता है। चार स्पीकर्स इसके अंदर JBL company के लगाए गए, रियर साइड में दो लगे, फ्रंट साइड में दो लगे। चलिए अभी इस गाड़ी के अंदर जो हम लोगों ने सेंट्रल लॉकिंग सिस्टम लगाया गया है उसमें जो सायरन है उसका आउटपुट कैसे मिलता है, मतलब कोई भी गाड़ी को अगर अनलॉक करता है तो सायरन कैसे बजता है, उसका आउटपुट आप यहाँ पर सुन सकते हैं।
तो दोस्तों जैसे कि आपने अभी देखा है इसके अंदर जो अलार्म सिस्टम है वो भी बढ़िया है। आरडी कंपनी बहुत बढ़िया अलार्म सिस्टम देती है बोलेरो गाड़ी के लिए, तो आप आरडी कंपनी का सेंट्रल लॉकिंग सिस्टम प्रेफर कर सकते हैं। तो ओवरऑल आपने आज देखा जो हमारे बोलेरो गाड़ी का मॉडिफिकेशन है इसके अंदर जो किया गया है बढ़िया तरीके से किया है। एक्सटीरियर मॉडिफिकेशन था यह, इंटीरियर मॉडिफिकेशन भी अभी मैं एक वीडियो आपके लिए बना के लेकर आने वाला हूँ जिसमें सारा का सारा इंटीरियर हम लोग चेंज करने वाले हैं। सारे लेदर सीट कवर्स लगाएंगे, रूफ को भी लेदर से कवर करेंगे, डैशबोर्ड को भी करेंगे, जो कि बहुत बढ़िया लुक आपको देगी। इसके अलावा एक वीडियो लेकर आने वाला हूं जिसमें हम लोग एंड्रॉयड स्टोर सिस्टम भी लगाने वाले हैं बोलेरो गाड़ी के लिए, तो उसके लिए आपको थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा। और भाई बोलेरो गाड़ी से रिलेटेड सारे वीडियोस मैंने आ, अपने चैनल पे अपलोड की है। यदि आपको और कोई मॉडिफिकेशन देखना है तो बिल्कुल डिस्क्रिप्शन में मैंने सारे वीडियोस की लिंक शेयर कर दी है, आप वहां पर जाके चेक कर सकते हैं और देख सकते हैं बोलेरो गाड़ी। तो दोस्तों आज के लिए वीडियो में इतना ही। वीडियो आपको कैसा लगा भाई कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं ऐसी नेक्स्ट वीडियो के साथ में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद, जय भारत।